दोस्तों नमो बुद्धाय, जय भीम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जाने वाले हैं Dragon palace में, जो कि नागपुर से 15 किलोमीटर की दूरी पर कामठी में स्थित है। दोस्तों आज का बहुत ही खास दिन है, तो आज के दिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे अभी बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक जाम है, वो पुलिस भी यहाँ पे लगी है और यहाँ पे आज के दिन बहुत ही ज़्यादा लोग आते हैं, क्योंकि आज ही की ही दिन Dragon palace का उद्घाटन हुआ था, तो उसी के उपलक्ष्य में यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा यानी लाइटिंग लगाई गई है। और साथ ही साथ आज है कार्तिक पूर्णिमा, तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन यहाँ पे बहुत ही सारे लोग दर्शन करने के लिए Dragon palace आते हैं। तो दोस्तों आप भी कभी नागपुर आओ तो Dragon palace ज़रूर आना, क्योंकि ये एक ऐतिहासिक जगह भी है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जगह भी है। यहाँ पे मेडिटेशन सेंटर भी है और डॉक्टर Babasahebambedkar की बहुत ही बड़ी यहाँ पे प्रतिमा भी है। दोस्तों अभी मैं Dragon palace के परिसर में आ चुका हूँ, यहाँ से अभी हम अंदर चलेंगे, पर उससे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी खूबसूरत तरीके से लाइटिंग लगाई गई है। दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा है, इसी पूर्णिमा के उपलक्ष्य में यहाँ पे जितनी भी लाइटिंग है लगाई गई है, नहीं तो थोड़ी कम लाइटिंग होती है, बट आप किसी भी दिन आओ तो इसकी खूबसूरती कम नहीं होती है, क्योंकि ये पूरे भारत में एकमात्र स्थान है जो कि थाईलैंड से लोग आए थे इसे बनाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ का परिसर आप देख सकते हो, लोगों का आना जाना अभी स्टार्ट ही है और लोग काफ़ी दूर दूर से यहाँ पे दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। तो लाइटिंग तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। और आज की जितनी भी वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ दोस्तों, ये विदाउट एडिटिंग है, भले ही मैं वॉइस ओवर बाद में कर रहा हूँ, बट जितना भी है मैं आपको रियल फुटेज दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कितना खूबसूरत तरीके से यहाँ पे जापानीज लैंग्वेज में कुछ लिखा गया है। अगर आपको कुछ आता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और यहाँ से आप स्तूप देखिए, इसे Dragon palace भी कहते हैं। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ पे कई सारे लोग बहुत दूर दूर से आए हैं, कई लोग यहाँ पे पिकनिक मना रहे हैं, कई लोग सेल्फीज ले रहे हैं, और लेना भी चाहिए क्योंकि इतना खूबसूरत है दोस्तों, आपको क्या ही बताऊँ। मैं तो अपनी खुली आंखों से देख रहा हूँ, आप वीडियो देख रहे हो, पर आप जिस दिन आओगे Dragon palace में तो आप इसकी खूबसूरती देख खूबसूरती देखते रह जाओगे। तो अभी हम अंदर जाएंगे और मैं आपको अंदर का भी पूरा परिसर दिखाऊंगा। तो ये यहाँ की सीढ़ियाँ है, अभी सीढ़ियों से चलते हैं हम अंदर। और अंदर जाने के बाद तथागत भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा है, तो उसके भी आप दर्शन कर सकते हो। और यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, कई लोग यहाँ पे मेडिटेशन भी करते हैं और अभिवादन भी करते हैं। तो आप देख सकते हो कितनी खूबसूरत और कितनी शान जगह है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप मंत्रमुग्ध हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पे शांति, चारों ही तरफ आपको शांति ही शांति देखने को मिलेंगी। आप देख सकते हो यहाँ पे तथागत भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा है, जो कि थाईलैंड से आई हुई मूर्ति है।
और यहाँ पे जो जिसको आप ढोल ताशा भी बोल सकते हैं, यहाँ पे रखा गया है, जो कि जैपनीज से ही बिलोंग करता है। तो यहाँ का परिसर आप देख सकते हो, मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और आज मेरा थोड़ा गला बैठा है करके वॉइस और बराबर में कर नहीं पा रहा हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि यहाँ पे डॉक्टर Babasaheb ambedkar की बहुत बड़ी प्रतिमा भी है, जो कि काफ़ी कम लोगों को पता है। तो वो भी मैं आज की इस वीडियो में आप सभी को दिखाने वाला हूँ। तो चैनल में एंड तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी टाइप की वीडियो हरदम बनाते रहता हूँ। तो ये बाहर का साइड है और बाहर से आप खूबसूरती देखिए, और मैं आपको फ्रंट साइड से भी खूबसूरत दिखा खूबसूरती दिखाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो अभी चलते हैं हम Babasaheb ambedkar की प्रतिमा देखने के लिए। ये Dragon palace से कुछ ही दूरी पे है, आप एक दो मिनट का पैदल रास्ता पकड़ के चलिए। तो इसके अंदर यहाँ पे मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे स्तंभ है, अशोक स्तंभ, जहाँ तक कि मेरे कैमरा की रेंज नहीं पहुँच रही थी। तो अभी यहाँ से चलते हैं हम Babasaheb ambedkar को अभिवादन करने के लिए। यहाँ पे बहुत ही प्यारा बोधि स्तूप बनाया गया है और ये बहुत ही कम लोगों को पता है, इसलिए यहाँ पे बहुत ही कम लोग आते हैं। तो चलिए अभी अंदर चलते हैं और Babasaheb ambedkar को अभिवादन भी करेंगे और आप सभी को दर्शन भी कराएंगे। तो ये आप परिसर देखिए गाइस, बहुत ही शांत वातावरण है और यहाँ पे मैं और मेरा फ्रेंड ही आया है, बाकी यहाँ पे आपको कोई देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे बहुत ही तेज़ी से हवा चालू है, तो चारों तरफ आपको शांति ही शांति देखने को मिलेंगी। और आप कांच से देख सकते हो Babasaheb ambedkar की बहुत ही प्यारी और बहुत ही विशाल प्रतिमा रखी गई है। अभी बहुत ही स्तूप के अंदर हूँ मैं, तो अभी यहाँ से देखिए। अभी मैं आपको पास से दिखाता हूँ, तो पास से भी आप देखिए, बहुत ही विशाल है गाइस। मैं आपको कैमरे से दिखा रहा हूँ, बट बहुत ही विशाल यहाँ पे प्रतिमा रखी गई है और बहुत ही खूबसूरत ये बोधि स्तूप भी है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।